आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने जा रही हूँ बिना अदरक, लहसुन, प्याज डाले हुए ये कढ़ी पकौड़ा। ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है फ्रेंड्स, बनाना बहुत ही आसान है। तो आप सोच रहे होंगे कि बिना अदरक, लहसुन डाले हुए ये कढ़ी कैसा लगेगा। तो एक बार मेरे तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ये बहुत ही पसंद आएगा। आपको बिल्कुल ही नहीं लगेगा कि इसमें आपने अदरक, लहसुन, प्याज नहीं डाला है।
Hello friends, easy to cook food में आप सभी का स्वागत है। अगर आपको मेरी recipe पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए मैं recipe को शुरू करती हूँ।
यहाँ पर मैंने लिया है बड़ा सा बर्तन और उसमें मैंने डाला आधा कटोरी बेसन। इसमें एक छोटा चम्मच मैं डालूँगी अजवाइन। अजवाइन से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है पकौड़े में फ्रेंड्स। और स्वाद अनुसार मैंने इसमें नमक डाला है। आधा चम्मच मैंने इसमें हल्दी पाउडर डाला है और बारीक कटा हुआ इसमें मैंने करी पत्ता डाला है। चुटकी भर मैंने इसमें बेकिंग सोडा डाला है। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसे मैं गाढ़ा घोल तैयार कर लेती हूँ। यहाँ पर मैंने घोल को रेडी कर लिया है और यहाँ पर मैंने तेल को गर्म होने के लिए रख दिया है। तो इसमें थोड़ा थोड़ा करके इसमें गिराते जाऊँगी और यहाँ पर मैंने गैस को भी मीडियम ही रखा है। मीडियम गैस पर इसे उलट पलट कर मैं गोल्डन ब्राउन होने तक तल लूँगी। तो यहाँ पर ये हो गया है, इसे मैं निकाल लेती हूँ। और यहाँ पर सारे पकौड़े मैंने तल कर रेडी कर लिया है। तो मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ ये कितना सॉफ्ट है। तो यहाँ पर सेम मैंने बर्तन लिया है, इसमें मैं कढ़ी का घोल रेडी कर लेती हूँ। तो एक कटोरी मैंने इसमें बेसन डाला है। इसमें मैं डाल रही हूँ एक कटोरी खट्टा दही। तो इसमें आप खट्टा ही दही डालिएगा, कढ़ी ये जो बहुत ही टेस्टी बनता है। तो इसमें मैंने दो बड़े गिलास पानी डाला है और अच्छे से इसे मिला लिया है। तो यहाँ पर कढ़ाई का जो तेल था मैंने निकाल दिया है और इसमें मैंने घोल को डाल दिया है। एक छोटा चम्मच मैंने इसमें हल्दी पाउडर डाला है। स्वाद अनुसार मैंने इसमें नमक डाला है और सभी को मैं अच्छे से मिला लेती हूँ। तो इसमें बढ़िया सा उबाल आने देती हूँ। तो यहाँ पर उबाल है जो आना स्टार्ट हो गया है, तो इसे मैं इस तरह से मिला लेती हूँ। तो यहाँ पर कढ़ी है जो रेडी हो गया है, गैस को मैंने बंद कर दिया है और ऊपर से मैंने पकौड़े को डाल दिया है और इसे मैं मिला लेती हूँ। कढ़ी के लिए मैं तड़का रेडी कर लेती हूँ। तो यहाँ पर तड़का पेन रखा है और इसमें मैंने डाला है दो चम्मच तेल, एक छोटा चम्मच मैंने इसमें जीरा डाला है, एक छोटा चम्मच सरसों का दाना डाला है और एक छोटा चम्मच मैंने इसमें मेथी दाना डाला है। थोड़ा सा मैंने इसमें हींग डाला है और इसमें दो मैंने सूखा लाल मिर्च डाला है। थोड़ा सा मैं इसमें करी पत्ता डाली हूँ। इसमें मैं डालूँगी आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। ये देखिए, तड़का हमारा बिल्कुल ही रेडी हो गया है। तो गैस को मैं बंद कर देती हूँ और अच्छे से इसे मैंने मिला लिया है। अब मैं इसे कढ़ी के ऊपर से डाल देती हूँ और यहाँ पर हमारा कढ़ी भी है, बिल्कुल ही रेडी हो गया है। आप इसे गरम गरम चावल के साथ सर्व कीजिए, बहुत ही खाने में टेस्टी लगेगा। बिल्कुल भी आपको नहीं लगेगा कि इसमें आपने अदरक, लहसुन, प्याज नहीं डाला है। तो एक बार मेरी recipe को मेरे तरीके से घर पर बना कर देखिए, आपको ये बहुत ही पसंद आएगा। अगर फ्रेंड्स मेरे वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मैं मिलूँगी नई recipe के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।